नमस्ते प्यारे बच्चों, आज हम हिंदी व्याकरण में क्रिया इस घटक के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। जिस शब्द से किसी काम का होना या करना समझा जाए उसे क्रिया कहा जाता है। अर्थात क्रिया का अर्थ काम होता है। जैसे खाना, पीना, जाना आदि क्रिया के उदाहरण हैं। क्रिया को अंग्रेजी में वर्ब कहते हैं। व्याकरण में वर्णों का एक महत्वपूर्ण भाग होता है और यह वर्ण भाषा में क्रिया या कार्य को प्रकट करता है। क्रिया वर्ण किसी कार्य, संगठन, घटना अथवा स्थिति को व्यक्त करने के लिए प्रयुक्त होता है। क्रिया वर्ण किसी क्रिया के आदिक, मध्य या अंत में होता है और वाक्य का क्रिया के संदर्भ को स्पष्ट करता है। क्रिया के मुख्य दो भेद होते हैं, सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया। अब देखते हैं सकर्मक क्रिया क्या होती है। वैसी क्रिया जिसके साथ कर्म से होती है या कर्म होने की संभावना होती है तथा जिस क्रिया का फल कर्म पर पड़े उसे सकर्मक क्रिया कहा जाता है। जैसे राम आम खाता है, इसमें खाना क्रिया के साथ आम कर्म है। मोहन पढ़ता है, यहाँ पढ़ना क्रिया के साथ पुस्तक कर्म की संभावना बनती है। अगला भेद है अकर्मक क्रिया। वैसी क्रिया जिसके साथ कोई कर्म न हो तथा क्रिया का फल कर्ता पर पड़े उसे अकर्मक क्रिया कही जाती है। जैसे राम हंसता है, इस वाक्य में कर्म का अभाव है तथा क्रिया का फल राम यानी कि कर्ता पर पड़ रहा है। क्रिया को कैसे पहचाने, उसके कुछ नियम हैं। क्रिया की पहचान के लिए क्या और किसको से प्रश्न करने पर अगर उत्तर मिलता है तो समझना चाहिए कि क्रिया सकर्मक है, और अगर उत्तर न मिले तो समझना चाहिए कि क्रिया अकर्मक है। चलिए उदाहरण के साथ इसको समझते हैं। जैसे राम सेब खाता है, इस वाक्य में प्रश्न करने पर कि राम क्या खाता है, उत्तर मिलता है सेब। इसका मतलब खाना यह सकर्मक क्रिया है। चलिए एक और उदाहरण देखते हैं। सीता सोती है, इस वाक्य में प्रश्न करने पर कि सीता क्या सोई है, उत्तर कुछ नहीं मिलता। सीता किसको सोई है, इसका भी कोई उत्तर नहीं मिलता है। मतलब सोना यह क्रिया अकर्मक क्रिया है।
तो इस तरह हमने क्रिया और उसके दो भेद इनके बारे में जानकारी ली। धन्यवाद।